Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए class 12th chemistry का फुल Notes लेके आया हूँ, जो कि आपको CBSE board का exam ट्वेंटी एट्थ फरवरी को है और आज हमारा ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी हो गया है। आप इस Notes को सिर्फ दो दिन में पढ़कर आप पूरी Chemistry कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आप कभी भी कहीं भी लेक्चर अगर अटेंड किए होंगे, थोड़ा ही बहुत पढ़े होंगे, तब पर भी आपको Notes समझ में आ जाएगा। आप सिर्फ इस Notes में जितने भी दिए हैं उतना ही पढ़ लीजिए तो आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। और अगर आपको इस Notes का पीडीएफ चाहिए तो वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा, मैं वीडियो को एंड में बताऊंगा कि आपको ये पीडीएफ कहाँ मिलेंगे। और मैंने इसमें पूरे टेन चैप्टर कवर किए हैं। तो सबसे पहले मेरा सोल्यूशन चैप्टर आता है। सोल्यूशन चैप्टर हमारा सात मार्क्स का आएगा। तो इसमें आप इतना पढ़ लेते हैं जितना कुछ है और थोड़ा बहुत न्यूमेरिकल कहीं से सॉल्व कर लेते हैं तो आपके सेवन मार्क्स कहीं नहीं गए हैं। एक बार आप इस Notes को बस रीडिंग जैसे पढ़ते हैं, रिवीजन दो दिन कर लीजिए अच्छे से, फार्मूला वगैरह जो है इसमें तो दो तीन फार्मूले इंपॉर्टेंट है वही याद कर लीजिए और थोड़ा बहुत ग्राफ कर लीजिए तो आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। और अगर आपको मेरे वीडियो से थोड़ी बहुत भी हेल्प मिलती है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही bell icon को प्रेस कर लीजिएगा। ये हमारा चैप्टर वन कंप्लीट हो गया। हमारा चैप्टर टू जो कि CBSE board के हिसाब से इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है और हमारा एनसीईआरटी के हिसाब से चैप्टर थ्री है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री भी हमारा आज नाइन मार्क्स का आ रहा है, यानी इसमें एक न्यूमेरिकल फाइव मार्क्स का तो कन्फर्म होंगे। तो इसलिए आप इसके न्यूमेरिकल एक कहीं से कर लीजिएगा, नहीं तो मैं हो सके तो करा दूंगा न्यूमेरिकल। बाकी इसके सेल रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, बाकी इसके एक न्यूमेरिकल आते हैं ई नॉट निकालने के, वही न्यूमेरिकल ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। और नेक्स्ट इक्वेशन के एक न्यूमेरिकल आ सकते हैं, यानी पूरे पाँच मार्क्स के इसमें क्वेश्चन कंफर्म बनेंगे, तभी इस चैप्टर से आपको नाइन मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें आप फार्मूले वगैरह ये देखिए, जो फार्मूले हैं ये इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं, जैसे गिब्स फ्री एनर्जी के सब इंपॉर्टेंट फार्मूले। अगर आप ये सब फार्मूले याद कर लें, थोड़ा बहुत न्यूमेरिकल कहीं से कर लें तो आपके exam हो जाएगा। इसमें आपको फार्मूले ज़्यादा इंपॉर्टेंट करते हैं, जैसे आपको ये मोलर कंडक्टिविटी का फार्मूला ये भी इंपॉर्टेंट है, कभी कभी इस पर दो मार्क्स के क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। इसलिए आपको इस चैप्टर को एक बार थ्रोली रेडली रीड कर लेना है और अच्छे से फार्मूला वगैरह याद कर लेना है, बस आपका एक चैप्टर हो जाएगा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट चैप्टर आता है केमिकल काइनेटिक्स। केमिकल काइनेटिक्स हमारा सेवन मार्क्स का आएगा। CBSE board का मैं ये बता रहा हूँ क्योंकि जिसका exam ट्वेंटी एट्थ फरवरी को है। तो ये हमारा इसमें सेवन मार्क्स के आएंगे। सेवन मार्क्स में आपको इस पर भी न्यूमेरिकल मिल जाते हैं। न्यूमेरिकल इसके थोड़े ईजी रहते हैं, लेकिन आपको एक बार थोड़े से समझने पड़ेंगे। और इसमें फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ, ये सब के जो फार्मूले होते हैं वो भी आपको याद करने पड़ेंगे। और ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कैसे निकाले जाते हैं और इसके यूनिट जीरो ऑर्डर क्या होते हैं, फर्स्ट ऑर्डर क्या होता है, सेकंड ऑर्डर क्या होते हैं, सब आपको याद करने पड़ेंगे। अगर आप एक बार भी चैप्टर पढ़ें तो रिवीजन के लिए आपके लिए Notes बेस्ट है। मैंने इसमें सभी टॉपिक जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो कवर करने की कोशिश किया है। ये देखिए आपका ग्राफ, ये ग्राफ भी इंपॉर्टेंट है, आपके exam में पूछे जाते हैं। उसके बाद ये फार्मूले वगैरह हो गया और आपको थोड़े न्यूमेरिकल सॉल्व करने आने चाहिए, तो आपके इसमें भी सेवन मार्क्स हो जाएंगे। उसके बाद हमारा अगला चैप्टर आता है D and F block element.
इसमें आपको मतलब एक प्रकार से थ्योरी चैप्टर है, इसमें शॉर्ट्स को इस, ये भी हमारा सेवन मार्क्स का आएगा, लेकिन इसमें इतने लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आएंगे, इसके क्वेश्चन छोटे छोटे रहेंगे। तो आप एक बार इस Notes को थ्रोली पढ़ लेंगे तो ठीक रहेगा, और थोड़ा सा एन सी ई आर टी देख लेंगे तो इसमें कई बार ना इसमें फिगर बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो एक बार आप एन सी ई आर टी भी चेक कर देख लीजिएगा। इसके कुछ exam हो गए हैं, जैसे exam भी हो गया, ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे क्या होता है, कितना होता है, और कौन सा हायर, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं छोटे में, मतलब शॉर्ट्स टाइप के। अगर आपके इसमें पाँच नंबर क्वेश्चन आएगा तो एक पाँच पार्ट होंगे, हर का एक एक छोटा छोटा। इसमें लॉन्ग क्वेश्चन बनते ही नहीं, जैसे पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक यही सब पूछा जाता है, ठीक है। इसमें ये भी चैप्टर आपका सेवन मार्क्स का आएगा, और ये चैप्टर तो मुझे ईजी लगता है, बाकी आपको कैसा लगता है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट चैप्टर आता है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। सबसे बेस्ट और सबसे बढ़िया चैप्टर यही है। समझ लीजिए अगर आपको इसमें नंबर कट गया तो आप किसी काम के नहीं है। ये चैप्टर सबसे ईजी चैप्टर में आता है। अगर आप थोड़ा बहुत भी पढ़ लेते हैं, नॉमेनक्लेचर हो गया, इसका नॉमेनक्लेचर तो कंफर्म आता है। इसमें आपको सेवन मार्क्स के इसमें भी आएंगे, तो नॉमेनक्लेचर हो गया, और मतलब IUPAC nomenclature of coordination compound हो गया। उसके बाद आपको लिगेंड्स वगैरह ही सब आते हैं। ये भी क्वेश्चन चैप्टर इजी, इसमें मैं आपको exam लास्ट में कराया हुआ हूँ नेक्स्ट पीडीएफ में। इसके आपको दो पीडीएफ मिलेंगे, एक पीडीएफ में आपको सिर्फ कंप्लीट थ्योरी होगा और सेकंड पीडीएफ में आपको exam होंगे। अगर आप सेकंड पीडीएफ से ही पढ़ लेते हैं तो पर भी आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। फर्स्ट पीडीएफ नहीं भी पढ़ते हैं तब पर भी चलेगा, लेकिन सेकंड पीडीएफ को अगर आप अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं तो आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। और इसमें देखिए ये crystal field splitting in octahedral coordination complex, ये बनाने को हमारे exam में ज़रूरत है, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी इसको कहते हैं। ये भी एकदम ईजी है, मैंने उस वाले पीडीएफ में एकदम अच्छे से किया हुआ है। ये वाला पीडीएफ, इस वाले पीडीएफ को अगर आप पढ़ लेते हैं अच्छे से तो इसमें शॉर्ट्स टाइप Notes है, लेकिन जो भी है एकदम बेस्ट Notes है इसके। exam नॉमेनक्लेचर का exam मैंने ये किया हुआ है, ये देखिए जितना हो सके, मतलब अगर आप इतने ही exam प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपके नॉमेनक्लेचर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद V B T valence bond theory का मैंने किया हुआ है, कैसे क्या डायमैग्नेट कब होता है, पैरामैग्नेट कब होता है, लो स्पिन कब होता है, मैंने सब इसमें समझाया हुआ है। उसके बाद इसके भी exam किए हुए हैं, मतलब इंपॉर्टेंट exam तीन से चार किए हैं, लेकिन जो भी किए हैं मैंने एकदम इंपॉर्टेंट किए हैं। यानी इस अगर आप इतना कर लेते हैं तो आपके चाहे जो क्वेश्चन हो सब बन जाएंगे। उसके बाद C F T crystal field theory का मैंने थोड़ा सा थ्योरी लिखा, उसके बाद इसके भी कैसे किया जाता है exam वगैरह सब लिखा हुआ है मैंने। वीक लिगेंड स्ट्रॉन्ग लिगेंड के ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ये भी हो गया आपका। ये चैप्टर हमारा सेवन मार्क्स का आएगा, अगर आप इसको अच्छे से कर लेते हैं तो आपके सेवन मार्क्स कहीं नहीं गए हैं। पेपर ईजी आता है, लेकिन आप लोग डर जाते हो इसलिए पेपर को हार्ड बना देते हो। उसके बाद हमारा अगला चैप्टर है halo alkenes and halo arenes. अब हमारा ऑर्गेनिक Chemistry का है तो ये सिक्स मार्क्स का चैप्टर आता है, ठीक। ये ये भी चैप्टर थोड़ा थोड़ा सा हार्ड है, लेकिन आप अगर प्रैक्टिस करते रहेंगे तो हो ही जाएगा। इसमें आपको थोड़ा बहुत रिएक्शन वगैरह याद करने पड़ते हैं और नॉमेनक्लेचर वगैरह याद करने पड़ते हैं, और आप ये नेमिंग रिएक्शन तो कन्फर्म चाहे जैसे भी करके रट के जाए, जैसे नेमिंग रिएक्शन जितने भी नेमिंग रिएक्शन है सब कोई कोई ना कोई आ ही जाता है। मैं अगर ट्राई करूँगा कल तक एक सेपरेट वीडियो बना दूँ सिर्फ नेमिंग रिएक्शन का, उसमें सिर्फ आपको पीडीएफ दिया जाएगा नेमिंग रिएक्शन का। सबसे इंपॉर्टेंट होता है नेमिंग रिएक्शन, कोई ना कोई एक नेमिंग, एक दो नेमिंग रिएक्शन आ ही जाती है। ये फिजिकल प्रॉपर्टी प्रॉपर्टीज आप थोड़ा बहुत पढ़ लेंगे तब पर भी हो जाएगा।
केमिकल प्रॉपर्टीज़ में आपको थोड़े बहुत रिएक्शन ऐसे पढ़ लेते हैं और S N one S N two थोड़े अच्छे से देख लीजिएगा कैसे क्या होता है, इससे भी क्वेश्चन आ ही जाते हैं आपके। और नेमिंग रिएक्शन हुआ, रिएक्शन विद, ये सब आपको जैसे प्रोसेस, ये भी आपको इंपॉर्टेंट है। इसके रिएक्शन आपको याद ही करके जाना है क्योंकि हर बार मैंने भी exam 12th का दिया है, इसमें पूछा ही है। नहीं देखिए Wurtz Fittig reaction, Fittig reaction, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट नेमिंग रिएक्शन है, इसलिए इसको प्लीज़ पढ़ के जाइएगा। ये हमारा था सिक्स मार्क्स का। अब अगला चैप्टर में आता है अल्कोहल, फिनॉल्स एंड ईथर्स, ये भी हमारा सिक्स मार्क्स का ही है। इसके इसके भी Notes बढ़िया ही हैं। और अगर आप इसमें भी आपको नेमिंग रिएक्शन मतलब जितने भी ऑर्गेनिक Chemistry है उसमें नेमिंग रिएक्शन हर हाल में आपको याद करके जानी है बस। कुछ अगर नहीं पढ़े तब पर भी अभी आप नेमिंग रिएक्शन याद कर लीजिए, हो जाएगा exam आपका। कितनी नेमिंग रिएक्शन आती ही है। और एक बार नोमेनक्लेचर पढ़ लीजिएगा। और इसमें आपको अच्छे से मैंने Notes वगैरह लिखे तो हैं, लेकिन अगर आपको समझ में आए तो काफ़ी अच्छी बात है। इसके भी मैंने शॉर्ट्स Notes रखे थे, अगर हो सके आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा तो मैं प्रोवाइड कर दूंगा। फ्रीडल क्राफ्ट ये देखिए, नेमिंग रिएक्शन, ये सब आपके इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगला चैप्टर में आता है aldehyde, ketones and carboxylic acid. ये हमारा आठ मार्क्स के आते हैं, ठीक। एट मार्क्स से इस, ये सबसे बढ़िया का Notes मेरे पूरे कॉपी का है तो इसी चैप्टर इस, इसका और अमीस, यही दोनों चैप्टर का बेस्ट Notes है। अगर आप इस Notes को रट्टा मार लेते हैं एक दो घंटे में तो समझ लीजिए आपका हो जाएगा। पहले मैंने नोमेनक्लेचर इसमें किया हुआ है। नोमेनक्लेचर आप अगर इतना भी कर लें तो आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। उसके बाद मैंने इसका प्रिपरेशन कैसे किया जाता है कार्बोनिल कंपाउंड का वैसे किया है, इसमें कुछ रिएक्शन है भी एकदम ईजी रिएक्शन अगर थोड़ा बहुत आप पढ़ लेंगे। मैंने पेंसिल से इसमें बना दिया है कि कैसे कौन प्लस किधर जाएगा, माइनस कब जाएगा, और कुछ नेमिंग रिएक्शन इसको आप याद कर लीजिए, इसमें तो नेमिंग नेमिंग रिएक्शन आते ही हैं। उसके बाद हमारा ओजोनोलाइसिस हो गया। उसके बाद हमारा ये देखिए स्टेफन रिएक्शन, ये भी नेमिंग रिएक्शन में आता है। गटरमैन, ये गटरमैन को रिएक्शन, टार्ट रिएक्शन ये भी आ सकता है आप लोग में। और यही सब बॉइलिंग पॉइंट किसका कितना जाता होता है थोड़ा बहुत देख लेंगे आप लोग के, यानी इस Notes को एक बार थोड़ा रीड कर लीजिए बस। उसके बाद हाँ ये आइडेंटिफिकेशन टेस्ट, टॉलेंस टेस्ट होता है, एक फेलिंग टेस्ट होता है, एक आइडोफॉर्म टेस्ट होता है। तीनों टेस्ट में जो आपके लास्ट में रेडिश ब्राउन पीपीटी होते हैं और इसमें टॉलेंस में सिल्वर मिरर बनते हैं, आइडोफॉर्म में येलो पीपीटी बनती है, इसको आपको याद रखना है। उसके रिएक्शन कैसे किए जाते हैं ये याद रखना, क्योंकि इसमें क्वेश्चन आते ही आते हैं, ये सब ईजी है तो आपको पढ़ लेना चाहिए। और कैनिज़ारो रिएक्शन पिछले पी वाई क्यू में आया था, मैंने exam दिया था उसी में आ गया था। और अल्डोल कंडेंसेशन थोड़ा बहुत अगर आप पढ़े होंगे तो समझ में आ जाएगा। बाकी ये Notes रिवीजन के लिए बेस्ट है। उसके बाद हमारे यहाँ कार्बोक्सिलिक एसिड स्टार्ट हो जाता है, फिर इसका नोमेनक्लेचर है, फिर इसके बाद यहाँ प्रिपरेशन है फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ये भी इंपॉर्टेंट है, कैसे प्रिपेयर किया जाता है, प्रिपरेशन है, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है, केमिकल प्रॉपर्टीज़ में कुछ रिएक्शन है, ये नाइट्रेशन, ब्रोमिनेशन, सल्फोनेशन, फिर ये सब आपको जब वो बॉक्स जैसे एक दे दिया, उसके बाद आपको तीर बना के दे देगा कि ए बी सी डी क्या होगा रिएक्शन, तो ये सब काम आते हैं। ब्रोमिनेशन करने पे क्या होगा, ये आपको लिगेंड जो ये आसमानी कलर से या फिर बी आर थ्री है ना, ये आपको इसमें ज़्यादा याद रखना पड़ता है कि ब्रोमिनेशन किससे करते हैं तो क्या बनता है, बस यही है।
आप एक बार एक Notes अच्छे से कर लेंगे तो हो जाएगा। ये मैकेनिज्म होता है मेथेनामाइन टू इथेनामाइन कन्वर्ट करना है तो। ये हमारा चैप्टर था आठ मार्क्स के, हमारे आठ मार्क्स के चैप्टर थे। अब अगला चैप्टर हमारा अमीन्स आता है सिक्स मार्क्स का। ये भी इसके भी Notes अच्छे हैं, इसमें मैंने पहले नोमेनक्लेचर किया, उसके बाद प्रिपेयर कैसे किया जाता है। ये देखिए दो तीन इंपॉर्टेंट हैं नेमिंग रिएक्शन, इसको आप पढ़ लीजिएगा। उसका फिजिकल प्रॉपर्टीज़ किया है, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में आपको बॉइलिंग सॉल्युबिलिटी याद करनी है, one degree two degree three degree किसमें ज़्यादा होती है, boiling point one two three degree की ये याद करनी है। इसके बाद हिंसबर्ग टेस्ट आ जाता है आपको, थोड़ा सा इसके रिएक्शन कैसे किए जाते हैं वो देख लेना है आपको। फिर उसके बाद कौन सी पीपीटी फॉर्म्ड होती है भी कभी भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। उसके बाद हमारा कार्बोलाई कार्बाई कार्बाइल अमाइन रिएक्शन होता है, इसको हम लोग आइसोसाइनाइड टेस्ट होते हैं, रिएक्शन आप पूरा याद कर लीजिएगा। उसके बाद हमारा बेसिक करेक्टर होता है, एक गैसियस स्टेट होता है, एक्वस स्टेट होता है। गैसियस स्टेट तो थ्री टू वन सिंपल है, एक्वस स्टेट और methyl aqueous state one degree two degree three degree होता है। आप इसको मतलब इसके इन अपोजिट होता है, वन डिग्री में ज़्यादा होता है और गैसेस में थ्री डिग्री में ज़्यादा होता है। अब आप मिथाइल आर और सी टू एच फाइव यानी एथाइल आर, इसमें आप कैसे कहेंगे दो सौ तेरह दो सौ इकतीस ऐसे याद कीजिए। मिथाइल में कार्बन कम होता है यानी दो सौ तेरह कम है और एथाइल में कार्बन ज़्यादा होता है यानी दो सौ इकतीस होगा। ऐसे आप ट्रिक बना के याद कर सकते हैं। उसके बाद केमिकल प्रॉपर्टीज़ है हमारा, इसमें भी रिएक्शन है, यही बताया ना, सल्फोनेशन ब्रोमिन, ये सब कन्वर्जन करने में काम आते हैं आपको। उसके बाद हमारा लास्ट चैप्टर है बायोमोलिक्यूल्स। बायोमोलिक्यूल्स इतना मुझे चैप्टर भी सात मार्क्स के आते हैं इसमें, और सात मार्क्स इसमें आपको थ्योरी थ्योरी ज़्यादा है, थोड़ा बहुत अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। इस Notes में मैंने सभी चीज़ का मतलब सभी कवर्ड किए हुए हैं, बस आप इस Notes को अच्छे से पढ़ लीजिए, आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। इसमें थोड़ा रिएक्शन वगैरह है तो आपको रिएक्शन वगैरह देखने पड़ेंगे, जैसे कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है एक दो तीन मार्क्स के, लेकिन इसमें सात मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे तो हो सकता है एक डिफरेंस भी आ जाए, ऐसा हो सकता है साइक्लिक स्ट्रक्चर आप ग्लूकोज ऐसे बना के दे देगा, इस साइड क्या आएगा, इसे इसका क्या नाम है, बीटा डी प्लस ग्लूकोज। ये भी चैप्टर ईजी, लेकिन आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है बस। अगर आपकी प्रैक्टिस हुई है तो चैप्टर सभी जैसे दे दिया आपको फ्रक्टोज का हावर्थ स्ट्रक्चर बना के दिखाई है, तो दो मार्क्स कैसे हो गए, और कुछ थ्योरी पूछ लिया गया तो सात मार्क्स के हो गए आपके। बाकी ये भी चैप्टर काफ़ी ईजी है, अगर आप इस Notes को कंप्लीट पढ़ लेते हैं तो आपकी Chemistry, अगर आप मतलब अच्छे नंबर्स तो नहीं पा सकते, क्योंकि अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पहले से पढ़ते, आज मेरी वीडियो देखने नहीं आते तो, लेकिन उतने भी ख़राब नंबर नहीं पा सकते मेरे Notes पढ़ के कि जितना आपको यकीन लग रहा हो। थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा कि Notes पढ़ने के बाद हाँ चैप्टर हो गया कंप्लीट, Chemistry पढ़ ली है मैंने। थोड़ा जो मतलब रहता नहीं है कि कि कैसे हो गया exam, डर लग रहा है नहीं हो पाएगा, तो डर नहीं लगेगा। ये कुछ मैंने इम्पोर्ट टॉपिक्स थे जो मिस हो गए थे और लास्ट मैंने कवर कर दिए हैं, आप इसको भी एक बार पढ़ लीजिएगा तो आपके कंप्लीट एन सी ई आर टी हो जाएंगे। तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। और आपको पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इस बार मैंने कोई भी पासवर्ड नहीं लगाया, पासवर्ड आपको exam ख़त्म होते मान मैं लगा दूंगा। और exam खत्म, exam तक आप चाहे जितना यूज कर सकते हैं, पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। आपको पीडीएफ का लिंक कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगह दिया जाएगा। आप उस पर लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको चैप्टर, हर चैप्टर का अलग-अलग पीडीएफ ओपन हो जाएगा। आप चाहे जो उस पीडीएफ पे ओपन खोल के आप पढ़ सकते हैं। बस बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, और पढ़ाई करते रहिएगा। आपके exam के लिए ऑल द वेरी बेस्ट, अच्छे से exam दे के आइएगा। Thank you.